Welcome guys, आपका स्वागत है Dream High Academy में। आज हिस्ट्री का हम सिक्स लेक्चर लेके आ रहे हैं और आज इम्पोर्टेंट लेक्चर इसलिए क्योंकि हम पढ़ने जा रहे हैं जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के बाद Revolutionary Phase एक बार फिर से मंजर आम पे आ गया और उन्होंने अपना काम फिर से स्टार्ट किया। तो Simon commission, Nehru report, Lahore session, उसके बाद पूना पैक्ट यहाँ पे मैंने नहीं लिखा है, वो भी हम और कुछ वाइसराइज के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। और चलिए स्टार्ट कर लेते हैं, ज़्यादा समय ज़ाया नहीं करते। Revolutionary Phase, जी हाँ, Revolutionary Phase इसे इसलिए कहा जाता है क्योंकि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जब गांधी जी ने विड्रा किया था फिफ्थ फरवरी 1922 को, जब चौरी चौरी इंसिडेंट हुआ, तब उसके बाद क्या हुआ कि इन्होंने कहा था हम पहले गांधी जी को सपोर्ट करेंगे फुली, उन्होंने कहा कि हम गांधी जी को इक्वली सपोर्ट कर लेते। लेकिन जब वो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट विड्रा किया गांधी जी ने, तो उन्होंने कहा कि नहीं, हमें क्या करना चाहिए, हमें वायलेंस फिर से करना चाहिए, यानी हमें वायलेंट होना है, हमें ब्रिटिशर्स को बाय फोर्स यहाँ से भगाना है, ऐसे इन चीज़ों से कुछ होने वाला नहीं है। तो उन्होंने पहले हम यही पढ़ लेते हैं, उसके बाद Simon commission, Nehru report and Lahore session. Rise of revolutionary, ये रिवोल्यूशनरीज इनका जन्म कैसे हुआ देखिएगा। Phase in revolutionary phase in 1920s, 1920s मैंने इसलिए लिखा क्योंकि उससे पहले भी जब एक्सट्रीमिस्ट थे उनकी भी एक उनकी भी एक थ्योरी थी कि हमें वायलेंस से, वायलेंस का मतलब है उनको बाय फोर्स ब्रिटिशर्स को हम यहाँ से बाहर निकालेंगे, ऐसे इन स्मॉल स्टेप्स से कुछ नहीं होगा जो मॉडरेट्स ने इख्तियार किया, किया था। तो रिवोल्यूशनरीज ने जब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हुआ तो सब ने सपोर्ट किया, तो इसीलिए इसको नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को कहा जाता है first mass political movement. Now अब क्या बात होती है, अब फेज जो Revolutionary Phase स्टार्ट होता है, ये दो जगहों पे एक्टिव रहते हैं। आप देख सकते हो कि दो जगहों पे रिवोल्यूशनरी ग्रुप्स कहाँ कहाँ पे एक्टिव इन यूपी, बिहार, पंजाब, जी हाँ, और दूसरे कहाँ पे थे, बंगाल में। इन दो रीजन्स में बंगाल एक बहुत बड़ा प्रोविंस था बांग्लादेश को लेकर। इनकी थ्योरी क्या थी, वायलेंस बाय फोर्स हमें क्या करना है, ब्रिटिशर्स को यहाँ से बाग भगाना है। देख लेते हैं इनका काम अभी क्या रहता है। देखिए इनका एक्चुअल में उन्होंने एक फॉर्म किया, एक पार्टी या आप एसोसिएशन कह सकते हो, Hindustan Republican Association. Hindustan Republican Association इन्होंने फॉर्म किया। जी हाँ, कब बनाया उन्होंने, 1924 को। कहाँ पे, कानपुर में। कहाँ पे, कानपुर में। इन्होंने कौन सी एक रिवोल्यूशनरीज ने अपनी एक पार्टी बनाई, अपना एक एसोसिएशन बनाया, अपना एक ग्रुप बनाया, नाम क्या रखा, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, जो बाद में उन्होंने अपना चेंज किया नाम Hindustan Socialistic Republican Association, Socialistic Republican Association, ये बाद में नाम चेंज किया उन्होंने। और इसके लीडर्स कौन कौन से थे देखिएगा, कानपुर सेशन में राम प्रसाद बिस्मिल, उसके बाद सचिन सन्याल और फिर जोगेश चंद्रा चटर्जी, ये इनके लीडर्स थे। जी हाँ गाइस, आप यहाँ पे आते हो हमारे चैनल पे, वीडियोस भी आप देखते हो, थैंक यू वेरी मच. ज़रूर आप वीडियो को लाइक कीजिएगा और आपका जो फीडबैक है वो हमारे पास आना चाहिए, क्योंकि आपके फीडबैक हमारे लिए वैल्यूबल है। अब आगे पढ़ लेंगे हम, उसके बाद ये इनका काम क्या होता है, ये बात कर रहे हैं हम लोग रेवोल्यूशनरीज की। देखिएगा रेवोल्यूशनरीज के ये लीडर्स थे, जैसे कि राम प्रसाद बिस्मिल था, जो जोगेश चंद्रा चटर्जी था और सन्याल था, ये लीडर्स थे। इनका काम करने का तरी, तरीका क्या था देखिएगा आप, to organise armed rebellion so as to overthrow government. हमें क्या करना है, हमें बगावत करनी है। कौन सी बगावत? आर्म्ड बगावत। लेकिन उस, उसके लिए क्या, उसके लिए तो आर्म ये एम्यूनेशन होना चाहिए, उसके लिए पूरा असला और बारूद होना चाहिए। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा कि हम ऑर्गेनाइज करेंगे armed rebellion so as to overthrow government. हमें क्या करना है, गवर्नमेंट को रेबेलियन से बाहर निकालना है, यहाँ से ओवरथ्रो करना है, फेंकना है। तो उन्होंने फिर एक इंसिडेंट होती है ये काकोरी रॉबरी। जी हाँ, very very famous incident, very famous incident, ये से काकोरी रॉबरी कहते हैं। ये कहाँ पे, काकोरी कहाँ पे है, काकोरी कहाँ पे है, वेरी इंपॉर्टेंट। जी हाँ, ये लखनऊ में है, लखनऊ में है। और उन्होंने क्या किया, टू रॉब रेलवे कैश। उन्होंने कहा कि हम रेलवे कैश, हम जो है रेलवे का जो कैश है वो हम चोरी करेंगे और उससे क्या खरीदेंगे हम बाद में, फॉर आर्म्स एंड एम्यूनेशन। और इसमें कौन कौन से थे शामिल इस काकोरी केस में, इस काकोरी रॉबरी में, राम प्रसाद बिस्मिल इन 1925, इन 1925। अब बात क्या बनती है इसके बाद, इन चारों को बिकॉज ऑफ काकोरी केस चार बंदों को क्या किया जाता है, सेंटेंस किया जाता है, डेथ, डेथ सेंटेंस दिया जाता है। यहाँ याद रखिएगा, डेथ, डेथ सेंटेंस दिया जाता है चार बंदों को। कौन कौन से थे वो लीडर्स? राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्ला खान, रोशन सिंह और राजेंद्र लहरी। याद रखिएगा, क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड कि चार बंदे जो थे, चार लीडर्स जो थे, जिनको काकोरी केस जो इंसिडेंट था, जो रॉबरी थी, उस पर उनको सेंटेंस किया गया, डेथ सेंटेंस। यहाँ पे मैंने लिखा है गिव डेथ सेंटेंस। तो कौन कौन थे वो? राम प्रसाद बिस्मिल थे, अशफाकुल्ला खान, रोशन सिंह, राजेंद्र लहरी। अब आगे बढ़ लेते हैं और उसके बाद हम पढ़ेंगे Simon commission. जी हाँ, Simon commission कंफ्यूज नहीं होना, यहाँ पे मैंने 1927 लिखा है। एक्चुअल में क्या है, ये 1927 में Simon commission बनता है, 1927 में Simon commission बनता है और, और 1928 में ये पहुंचता है कहाँ पे, इंडिया में।
याद रखिएगा 1928 में थर्ड फरवरी को ये इंडिया में पहुंचता है। तो कुछ बुक्स में लिखा जाता है Simon commission 1928 और कुछ में लिखा जाता है 1927, लेकिन कंफ्यूज नहीं होना आप। बात यहाँ पे यह है कि अराइव कब होता है इंडिया में 1928, लेकिन फॉर्म कब होता है 1927। जी हाँ, बनता है 1927 में और इंडिया में कब पहुंचता है 1928 में। ये एडिशनल जानकारी थी आपको देनी थी। जी हाँ, Simon commission किस लिए बनाया जाता है देखिएगा, Indians were constantly demanding for constitutional reforms. Indians की हमेशा ये डिमांड थी कि हमें कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स चाहिए, हमें जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो बनना चाहिए यहाँ पे। But, but Britishers thought that Indians were not fit for constitutional reforms, such reforms, यानी कॉन्स्टिट्यूशनल चलाने के लिए इंडिया के पास वो, वो फिट नहीं है, यानी अंडर एस्टिमेट कर रहे थे वो इंडियंस को। बट, बट देखिएगा फाइनली, जी हाँ, fit for such reforms like self government, यानी हम कंप्लीट इंडिपेंडेंस इनको नहीं दे सकते, सेल्फ गवर्नमेंट इनको नहीं दे सकते हैं, इनको हम लेजिस्लेटिव काउंसिल्स में एंट्री नहीं दे सकते हैं, क्योंकि ये लोग इनको अंडर एस्टिमेट कर रहे थे, यानी जो अपनी वो सुपीरियरिटी थी ब्रिटिशर्स, वो अपना वो दबदबा जो था वो दूसरे के हाथ में देना नहीं चाहते थे simply. Finally Britishers made a commission and chief was Sir John Simon, इसीलिए इसको Simon commission कहा जाता है। अब Simon commission बनाया जाता है, इसका चीफ कौन था? Sir John Simon, Sir John Simon, और इसीलिए इसे कहा जाता है Simon commission. That is why it's called, it is also known as Simon commission, क्योंकि इसके जो चीफ थे उसका नाम था साइमन। अच्छा, Simon commission का ओरिजिनल नेम क्या था? Original name was Indian Statutory Commission. जी हाँ, इंडियन स्टैट्यूटरी कमीशन। और इसका रोल क्या था? What was the role of Simon Commission? The role of Indian Statutory Commission और Simon commission was कि आप देखो, the commission had to decide whether India was fit for the constitutional reforms. Commission को ये देखना था, क्योंकि उन्होंने पहले कहा था कि इंडियन जो है they are not fit for constitutional reforms. अब उनको ये देखना था कि इंडियंस में वो, आ, दबदबा वो कायम है, दबदबा की बात नहीं कर सकता हूँ मैं यहाँ पे, ये कह सकता हूँ कि इंडियंस में वो, आ, एबिलिटी है कि वो कॉन्स्टिट्यूशन को चला सकते हैं, बना सकते हैं। एक बात यहाँ पे, अब क्या हुआ, ये एक और कंट्रोवर्शियल बात होती है यहाँ पे, सेवन मेंबर कमीशन, जी हाँ, seven, seven member Simon commission बनाया जाता है। Simon commission में सेवन मेंबर्स होते हैं, all were Britishers and non Indian representation and started protest. जब सात मेंबर्स ब्रिटिशर्स थे, ऑब्वियसली बात है वो किसके फेवर में बात करते, वो ब्रिटिशर्स के फेवर में बात करते, और वहाँ पे क्या हो जाता, वहाँ पे नॉन इंडियन रिप्रेजेंटेशन जब थी तो प्रोटेस्ट स्टार्ट हो गया, पूरी जो, आ, पूरा जो देश था उसमें प्रोटेस्ट स्टार्ट हो गया।
और क्या कहा गया? Simon go back greeted with black flags. Simon को काले झंडू से इस्तेकबाल किया गया जब वो यहाँ पे पहुँचे 1928 को। कंफ्यूज नहीं होना, 1928 की बात कर रहा हूँ मैं। और 1927 में Simon commission बना, 1928 में इंडिया में ये पहुँचा थर्ड फरवरी को। कुछ बुक्स में लिखा जाता है 1927, 1928 में कुछ में, लेकिन एक्चुअल में 1927 में क्या होता है, Simon commission बन जाता है और 1928 थर्ड फरवरी को वो इंडिया में पहुँचता है। During protest the British officer ordered lathi charge and Lala Lajpat Rai got injured, later he died. अब क्या होता है, ये जो Simon commission है इसके अगेंस्ट यानी इसके खिलाफ एक प्रोटेस्ट हो रहा है, हर कहीं पे प्रोटेस्ट होता है। तो लाला लाजपत राय कहाँ पे प्रोटेस्ट करते हैं? लाहौर में। जी हाँ, लाहौर में वो प्रोटेस्ट करते हैं और जो ही वो प्रोटेस्ट करते हैं एक ऑफिसर जो है वो ऑर्डर देते हैं, उनका नाम होता है सॉन्डर्स। वो ऑर्डर करते हैं कि आप क्या करो, लाठी चार्ज करो। लाठी चार्ज से लाला लाजपत राय वो क्या होता है, उन वो जख्मी हो जाते हैं बुरी तरह से और लास्ट में वो मर जाते हैं। अब क्या बात होती है, अब ये सारा इंसिडेंट जो था ये भगत सिंह देख लेता है और भगत सिंह उसके बाद क्या कर लेता है, भगत सिंह ने एक और वहाँ पे एक कह सकते हैं कि आ, साजिश बनाई कि हमें, यानी एक रिवेंज की बात कर रहा है भगत सिंह। हम यहाँ पे भगत सिंह, सॉन्डर्स और राजगुरु, जी हाँ, राजगुरु डिसाइड टू मर्डर को, किसको, सॉन्डर्स और स्कॉट को। कहा जाता है, कुछ लोग आ, कुछ बुक्स में कहा जाता है कि वो स्कॉट को मारने गए थे, लेकिन उन्होंने किसको मारा, सॉन्डर्स को। और इसको यहाँ पे जोड़ा जाता है लाहौर कॉन्स्पिरेसी केस में। अब ये लाहौर कॉन्स्पिरेसी केस क्या है, यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा क्लियर करा करा रहता हूँ। देखिए, लाहौर कॉन्स्पिरेसी केम केस, इसके बाद होती है लाहौर कॉन्स्पिरेसी केस। और ये जो भगत सिंह और राजगुरु है, जी हाँ, भगत सिंह बीएस लिखा है मैंने यहाँ पे, भगत सिंह और ये बुटेश बटुकेश्वर दत्त, बटुकेश्वर दत्त, जी हाँ, बटुकेश्वर दत्त इन भगत सिंह ने क्या कहा कि हम, ये एक्चुअली रिवोल्यूशनरीज का कहना था, ये रिवोल्यूशनरीज के कहने पे चल चल रहे थे और उन्होंने कहा कि हम क्या करेंगे, हम ब्रिटिशर्स को बताएँगे कि हम में काफ़ी, मतलब हम नहीं चाहते वायलेंस उस तरह से कि जिससे हम लोगों को मारना चाहते, खासतौर पर ब्रिटिशर्स को। तो उन्होंने क्या किया, इन्होंने सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में बॉम्ब को फेंका। किसने? भगत सिंह ने और बटुकेश्वर दत्त ने। उससे क्या होता है, उससे क्या होता है, उससे इनका मतलब, इनका यहाँ तो मतलब होता है not to harm anyone, किसी को ज़ख्मी नहीं करना है, किसी को एक्चुअल में वो बम क्या होता है वो कहीं और फेंकते हैं, ये दिखाने के लिए इनका एक वर्ड होता है, यहाँ पे एक टर्म होता है डेफ can hear, जो बहरे हैं उनको थोड़ा सा सुनाई देगा कि हम क्या कर सकते हैं।
यानी अपने जो पावर का दिखाना चाहते थे कि अब हमारे पास भी पावर है, लेकिन हम वो यूज़ नहीं कर रहे, गलत यूज़ नहीं कर रहे। Join our Telegram channel Dream High Academy, JKSSB, JKPSC and join our Facebook page. Like कर सकते हो आप वहाँ पे जाके Dream High Academy. आगे बढ़ लेते हैं। उसके बाद जो रेवोल्यूशनरीज था इनका काम आगे चलता रहा। Chittagong armoury raid, Chittagong armoury raid ये कब होती है? ये होता है नाइनटीन थर्टीज़ में। और इसके लीडर कौन थे? सूर्या सेन। वो क्या थे? वो थे टीचर। कहाँ के थे? वो बंगाल के थे। जी हाँ। अब उन्होंने क्या किया? लूटेड। उन्होंने क्या किया? टू आर्मरी, टू आर्मरी का मतलब है दो आ, रेड उन्होंने किया, दो बार उसने आर्मरी रेड किया और दोनों बार वो सक्सेसफुल रहा रेड करके, लूट करके। But in 1933 he war he was arrested. उन्हें 1933 में अरेस्ट किया गया। किसको? सूर्या सेन को। कहाँ पे इन्होंने रेड किया था? चिटागोंग में। और लूट किया था इन्होंने क्या? आर्मरी रेड और आर्म्स एंड एमुनिशन, क्योंकि इनके पास आर्म्स एंड एमुनिशन नहीं था। ब्रिटिशर्स ने 1857 के बाद अपने पास सारा आर्म्स एंड एमुनिशन का जो चार्ज था वो अपने पास रख लिया था। तो यहाँ पे क्या होता है, बिफोर अरेस्ट, जब वो अरेस्ट होता है उससे पहले वो ही hoisted national flag there and in 1934 he was hanged. Surya Sen को 1934 में फांसी की सज़ा सुनाई जाती है और फांसी की सज़ा नहीं बल्कि फांसी दी जाती है। उसके बाद ये चीज़ होने के बाद अब Nehru Report आती है। Nehru Report आती है किसके बाद? ये Simon commission के बाद आती है। आप याद रख लीजिएगा, Nehru Report आती है Simon commission के बाद। Nehru Report कौन प्रिपेयर करता है? By Motilal Nehru, not Jawaharlal Nehru. Question can be asked that who prepares Nehru report? Motilal Nehru. Motilal Nehru बनाता है Nehru Report को। अब इसमें कमेटी का मतलब क्या होता है? कमेटी का मतलब ये होता है कि you people are not fit. ये किसने कहा था? ब्रिटिशर्स ने। अब इसके अगेंस्ट ये बनाया जाता है, यानी अगर इन्होंने हमें कहा कि you people are not fit, हम क्यों नहीं है फिट, इसका जवाब हम देंगे। और उन्होंने किसमें दिया जवाब? अब उन्होंने कमेटी बनाया, committee was made and chairman was Motilal Nehru. Chairman कौन थे? मोतीलाल नेहरू। अब इसका काम क्या था? जी जी हाँ, देखिएगा, Nehru Report का काम था आफ्टर Simon commission, क्योंकि ब्रिटिशर्स ने कहा कि that you are not fit, क्यों आप कॉन्स्टिट्यूशन को बना सकते हो, चला सकते हो। इनका काम था the committee had to prepare constitutional draft for the country. Country को क्या, कमेटी को क्या बनाता बनाना था? कॉन्स्टिट्यूशनल ड्राफ्ट बनाना था। जी हाँ, कॉन्स्टिट्यूशनल ड्राफ्ट बनाना था। यानी पहली बार हम कह सकते हैं कि इंडिया में डिमांड हो गई किसके लिए? कॉन्स्टिट्यूशन के लिए, कॉन्स्टिट्यूशन के लिए। अब यहाँ पे कुछ थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है क्रिएट। कुछ मेंबर जो है आईएनसी के, इंडियन नेशनल कांग्रेस के, वो कहते हैं कि हमें डोमिनियन स्टेटस चाहिए, डोमिनियन स्टेटस चाहिए। कुछ कहते हैं कि हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए। अब मैं जी हाँ बता लेता हूँ कि डोमिनियन स्टेट्स और स्टेटस और कंप्लीट इंडिपेंडेंस में क्या डिफरेंस है, सब्र रखिए आप। जी हाँ देखिएगा, डोमिनियन स्टेटस का मतलब होता है कि आपके पास आपको एक तरह से मतलब आज़ादी तो मिलेगी, लेकिन कोई भी डिसीजन अगर लेना होगा आपको तो आपको क्या करना है, पहले कंसल्ट करना है किन को, ब्रिटिशर्स को। इसे कहा जाता है dominion state status, dominion status. यानी कोई भी लॉ अगर पास करना था, आपको इंडिपेंडेंस तो मिलती, यानी आज़ादी तो मिलती, डोमिनियन स्टेटस तो मिलता, लेकिन अगर कोई लॉ आपको बनाना था तो आपको क्या करना था, पहले आपको ब्रिटिशर्स को बोलना है कि हमें वेदर we are, क्या हम ये कर सकते हैं या नहीं कर सकते, are we eligible for that और नॉट. ये डोमिनियन स्टेटस था। और यहाँ पे कुछ लोग कहते हैं कि कंप्लीट इंडिपेंडेंस, कुछ ने कहा कि हमें, कुछ मेंबर्स ने कहा कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए, कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए, यानी हमें कोई उनसे पूछताछ नहीं करनी, हमें बस आज़ादी चाहिए, हमें इनसे छुटकारा चाहिए। किन से, ब्रिटिशर्स से। अब क्या होता है, अब देखते हैं कि किसकी ओर पलड़ा बारी जाता है, कि कौन जीतता है। यहाँ पे ज़्यादा डिमांड किसकी बनती है, डोमिनियन स्टेटस की, डोमिनियन स्टेटस की। 1928 Nehru Report में ये पूछा जाएगा कि कौन सा उन्होंने मांगा, उन्होंने कहा कि हमें डोमिनियन स्टेटस चाहिए, डोमिनियन स्टेटस, जी हाँ डोमिनियन स्टेटस। अब आगे पढ़ लेते हैं ये डोमिनियन स्टेटस से क्या होता है। देखिएगा डोमिनियन स्टेटस, अब यहाँ पे कुछ डिमांड होती है डोमिनियन स्टेटस की। डोमिनियन स्टेटस जब होता है तो Nehru Report कुछ डिमांड करता है। पहला कहता है कि डोमिनियन स्टेटस होना चाहिए। सेकंड होता है कि rejected rejected joint sorry rejected separate electorate and demanded joint electorate. देखिएगा सेपरेट इलेक्टोरेट जो मुस्लिम लीग को मिला था उसको क्या किया इन्होंने, इन्होंने कहा कि हमें नहीं चाहिए, हमें सेपरेट इलेक्टोरेट, हमें चाहिए जॉइंट इलेक्टोरेट, यानी हमें मुस्लिम्स भी हम, हम हमारे साथ है, अब हमें जॉइंट इलेक्टोरेट चाहिए, न कि सेपरेट इलेक्टोरेट। यानी इन्होंने रिजेक्ट किया किसको, सेपरेट इलेक्टोरेट को, और डिमांड किसकी की, जॉइंट इलेक्टोरेट की। चलिए आगे बढ़ लेते हैं, उसके बाद देखते हैं इनका कुछ और डिमांड्स थी, क्या क्या डिमांड्स थी वो भी पढ़ लेंगे हम। Dominion status very very important. अभी मैंने आपसे कहा कि डोमिनियन स्टेटस का मतलब क्या है। उसके बाद universal adult suffrage, responsible government at central and provincial level. देखो यहाँ पे ड्यूअल गवर्नमेंट हुई थी स्टार्ट, डायआर्की वो ऑलरेडी हमने पढ़ा है, जिन्होंने नहीं पढ़ा है वो हमारे जो प्रीवियस लेक्चर्स है वो देख सकते हो।
यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज का मतलब है वोटिंग हमें राइट्स मिलनी चाहिए। तो that means एक तरह से हम डिमांड कर रहे हैं फंडामेंटल राइट्स की। ओपनली नहीं कहा जाता है but we are going towards fundamental rights. Responsible government at central and provincial level. देखिएगा, जब हम वोटिंग की राइट्स करते हैं तो इसका मतलब है हम डिमांड करते हैं किसके लिए? आ, अपने जो हक है यानी वोटिंग राइट्स, फंडामेंटल राइट्स की तरफ हम जाते हैं। उसके बाद हम कहते हैं कि हमें रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट मिलनी चाहिए कहाँ पे? सेंटर में और प्रोविंशियल लेवल में। देखिएगा, सेंटर में और प्रोविंशियल लेवल में, ये आपको तभी समझ आएगा। यहाँ पे अगर मैं ये बताऊँ तो काफ़ी लंबा जाएगा ये वीडियो। आप प्रीवियस वीडियो हम आ, हमारा देख सकते हो और उसमें आपको पूरी तरह से मैंने वहाँ पे डिस्कस किया हुआ है। उसके बाद उन्होंने कहा कि equal rights for women and freedom to form unions. देखिएगा, हम जो इस वक्त फंडामेंटल राइट्स पढ़ते हैं तो फ्रीडम ऑफ स्पीच है, उसमें फ्रीडम ऑफ जो भी है, तो फंडामेंटल राइट्स में हम इक्वल राइट्स फॉर वुमेन की बात कर रहे हैं, फॉर्म यूनियंस एसोसिएशंस की बात करते हैं, ठीक है ना। तो एक फंडामेंटल राइट्स की तरफ यहाँ पे जा रहे थे। ये डिमांड किसकी थी? ये Nehru Report की डिमांड थी। और उन्होंने एक डिमांड किया कि प्रोविंसेस, जो भी प्रोविंसेस है, should be categorized on the basis of linguistic, जी हाँ, लैंग्वेज के हिसाब से उनको क्या करना चाहिए, कैटेगराइज करना चाहिए। किन को? प्रोविंसेस को। प्रोविंसेस को लैंग्वेज के हिसाब से कैटेगराइज करना चाहिए। और ख़ासतौर पर कौन कौन से, जो कि नॉर्थ वेस्ट प्रोविंसेस थे। अब अब यहाँ पे <clears throat> sorry, अब यहाँ पे क्या होता है कि एक इसको कह सकते हैं हम कि जो डिमांड किया था किन्हों किन्होंने, Nehru Report ने एक डिमांड की थी <clears throat> separate electorate, sorry for that, separate electorate. अब उसमें क्या होता है कि मुस्लिम लीग उसमें इन्वॉल्व होती है तो वो क्या करती है, वो अलग से डिमांड करती है। पंजाब एंड बंगाल कहाँ पे करती है? पंजाब एंड बंगाल में डिमांड करती है। वो कहती है कि मुस्लिम्स वर इन मेजॉरिटी, कहाँ कहाँ? पंजाब में भी मेजॉरिटी में है, मुस्लिम बंगाल में भी मेजॉरिटी में है, तो हमें क्या करना चाहिए? Muslims were in majority, we need representation on the basis of our population reservation. हमें पॉपुलेशन के हिसाब से रिजर्वेशन मिलनी चाहिए कहाँ कहाँ पे? पंजाब में और बंगाल में। जी हाँ, ये कौन कहता है? मुस्लिम लीग वाले कहते हैं। ये किसके अपोजिट में कहते हैं? किसके अपोजिट में ये जवाब लिखते हैं? Nehru Report के अपोजिट में ये जवाब लिखते हैं। In central legislative assembly we need one third seats reservation, यानी हमें क्या चाहिए? वन थर्ड सीट्स रिजर्वेशन चाहिए सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में, सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में। ये कौन कहता है? ये डिमांड आती है मुस्लिम लीग की तरफ से कि हमें रिप्रेजेंटेशन देनी चाहिए, रिजर्वेशन देनी चाहिए on the basis of our population in Bengal and Punjab. और दूसरा, हमें in central legislative assembly we need one third, we need one sorry we need one third seats reservation reserved, but Indian National Congress rejected these two demands. लेकिन इंडियन नेशनल कांग्रेस ने क्या कहा कि हमें आपकी जो डिमांड है वो मंजूर नहीं है, आपके जो डिमांड है वो हमें मंजूर नहीं है। उसके बाद अब आगे इसके बाद एक और इम्पोर्टेंट सेशन होता है जिसको कहा जाता है historic Lahore session. Historic Lahore session कब होता है? थर्टी फर्स्ट, जी हाँ, थर्टी फर्स्ट दिसंबर को होता है, सॉरी थर्टी फर्स्ट दिसंबर 1929 को होता है। थर्टी फर्स्ट दिसंबर 1929, यहाँ पे रॉन्गली मैंने लिखा है thirty first Jan, but thirty first December होता है 1929। और इसके प्रेसिडेंट कौन थे? ये प्रेजाइड कर रहा था पंडित जवाहरलाल नेहरू, जे एल नेहरू। जी हाँ, यहाँ पे मैंने मेंशन किया हुआ है इसको, यहाँ पे आप देख सकते हो एरो में ये वाला पंडित जवाहरलाल नेहरू, जे एल नेहरू। ये कहाँ पे हुआ? हिस्टोरिक लाहौर सेशन 1929 31 दिसंबर। और इन्होंने एक पास किया क्या? पूर्ण स्वराज रेजोल्यूशन, जिसका मतलब क्या था? कंप्लीट इंडिपेंडेंस और नो डोमिनियन स्टेटस। अब इन्होंने कहा, अब ये कंफ्यूजन जो था कि हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए, डोमिनियन स्टेटस, लेकिन अब उन्होंने कहा कि हमें डोमिनियन स्टेटस नहीं बल्कि पूर्ण स्वराज, कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए। तो इसी वजह से क्या किया जाता है, ट्वेंटी सिक्स जैन 1930 को ट्राई कलर वाज हॉइस्टेड और इसको क्या किया गया, fixed as the first independence day. और पहली बार आज़ादी का जो दिन मुकर्रर किया गया कब? Twenty six January 1930 tricolour was fixed, sorry tricolour was fixed at the as the first independence day. यहाँ पे हॉइस्ट किया किसको? ट्राई कलर को नाइनटीन थर्टीज़ में हॉइस्ट किया, ट्राई कलर वाज हॉइस्टेड, और इसको फिक्स किया ट्वेंटी सिक्स जैन 1930 को फिक्स किया एज ए इंडिपेंडेंस डे। अब इसकी इंपॉर्टेंस आप देख सकते हो कि हम ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स जनवरी जो है वो सेलिब्रेट करते हैं, मनाते हैं। तो ट्वेंटी सिक्स जनवरी इसीलिए वो मनाते हैं क्योंकि पहली बार वहाँ पे पूर्ण स्वराज डिमांड किया था। किसने? इंडियन नेशनल कांग्रेस ने। कहाँ पे? लाहौर सेशन में। और उसके हेड कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। कब? 1929 में थर्टी फर्स्ट दिसंबर को। और पहली बार कब पूर्ण स्वराज जो है जो होस्ट किया था फ्लैग को? थर्टी ट्वेंटी सिक्स जनवरी 1930। अब ब्रिटिश गवर्नमेंट क्या हो गया? British government was in back foot. British government काफ़ी परेशान हो गई। अब परेशान किस लिए हो? क्योंकि उन्होंने कंप्लीट इंडिपेंडेंस मांगा। पहली बार इंडियंस ने ये कंप्लीट इंडिपेंडेंस मांगा और जब इंडिपेंडेंस की मांग की तो ब्रिटिशर्स ने कहा कि हम पहली बार फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस करेंगे। अब फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस का मतलब क्या है, अब यहाँ पे हम पढ़ लेंगे, आगे आपको ये क्लियर हो जाएगा क्योंकि हमें अलग से पढ़ना है first round table conference, second round table conference. ये सिर्फ मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ कि ब्रिटिशर्स क्या थे, बैकफुट पे चले गए और इंडियंस को इक्वली ट्रीट करने लगे।
We will sort out some matters. अब ये ब्रिटिशर्स कॉन्फ्रेंस क्यों बुलाते हैं? कहते हैं कि हमारे बीच में जो गलत फहमियाँ है, जो मैटर्स है, हम वो सॉर्ट आउट करेंगे, हम वो दूर करेंगे, ठीक है। फर्स्ट टाइम, फर्स्ट टाइम पूछा जाएगा क्वेश्चन, फर्स्ट टाइम ब्रिटिशर्स ने ट्रीट किया इंडियंस को इक्वली, कब किया? जब 1929 में एक सेशन हुआ, एक रेजोल्यूशन पास हुआ, Lahore session, historic Lahore session. उसके बाद फर्स्ट टाइम ब्रिटिशर्स ने इंडियंस को इक्वली ट्रीट करना शुरू किया। बट कांग्रेस ने क्या कहा है, देखिएगा ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, हमेशा यही पूछा जाता है, ये वाला क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है। But Congress decided to boycott first round table conference. अब कांग्रेस ने क्यों बायकॉट किया फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, इसके पीछे क्या वजह थी, क्या रीज़न था, हम वो नेक्स्ट वीडियो में देख लेंगे जब हम वो इसके बारे, इसके बारे में हम पढ़ लेंगे। तो हमें पहले पढ़ना क्या है, हमें पढ़ना है अब यहाँ पे थोड़ा सा गवर्नर जनरल्स के बारे में हम जो पढ़ पढ़ लेते हैं हर बार, क्योंकि आपको पता है कि हर गवर्नर जनरल से भी आपको रिलेट किया जाएगा क्वेश्चन कि ये इंसिडेंट किस गवर्नर जनरल के दौरान हुआ, तो आपको वो पता होना चाहिए। देखिए लॉर्ड इरविन का स्टार्ट होता है 1926 से लेकर 1931 तक। उससे पहले किसका होता है? लॉर्ड रीडिंग का 26 तक। तो इसके दौर में क्या होता है, Simon commission 1927 को बन जाता है और इंडिया में आता है 1928 को, 1928 को कंफ्यूज नहीं होना। उसके बाद Nehru Report 1928 को बनाया जाता है मोतीलाल नेहरू के द्वारा। लाहौर सेशन बन जाता है, पूर्ण स्वराज जिस पे कंप्लीट इंडिपेंडेंस डिक्लेयर किया जाता है। पंडित जवाहरलाल नेहरू इसमें वहाँ पे प्रेसिडेंट थे। फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस क्या करती है, बाइकाट करती है, ये लॉर्ड इरविन के दौर में होता है। उसके बाद जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस क्या करते हैं, फाउंड करते हैं Independence League, Indian Independence League, Indian Independence League. आगे बढ़ लेते हैं। अब उसके बाद शुरू होता है एक और लॉर्ड विलिंगटन का समय 1931 से लेकर 1936 तक। या लॉर्ड विलिंगटन, लॉर्ड विलिंगटन का दौर 1931 से लेकर 1936 तक था। और ये आ, कह सकता हूँ कि मैं जो लॉर्ड इरविन का दौर था उसमें भी आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा रिवोल्यूशनरीज एक्टिव थे। और यहाँ पे भी लॉर्ड विलिंगटन के दौरान भी आप देख सकते हो कि काफ़ी ज़्यादा लोग अब एक्टिव होने लगे और पार्टिसिपेट करने किसमें, मोमेंट्स में, और इक्वली सपोर्ट किया लोगों को, गांधी जी को, क्योंकि हम लोग यहाँ पे एक्चुअल में Revolutionary Phase तो चल रहा है लेकिन गांधीयन फेज भी इसे कहा जाता है। तो वो हम नेक्स्ट वीडियो में अलग से एक गांधी जी का वीडियो बनाएंगे ताकि आपको वो पूरी तरह से उनके बारे में पता चलेगा।
लॉर्ड विलिंगटन वाइसराय जो थे 1931 से लेकर 1936 तक थे। सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस इनके दौरान होता है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 इनके दौरान होता है, लॉर्ड विलिंगटन के दौरान। Poona Pact was signed between, between Gandhi ji and Ambedkar in 1932। ये पूना पैक्ट क्या है, मैंने यहाँ पे इसके बारे में लिखा है, देखिएगा। M C McDonald, McDonald announced, M C McDonald announced the proposal on minority representation known as communal award 1932। M C McDonald ने कहा कि हमको क्या करना है, हमें प्रपोजल एक्सेप्ट किया। उन्होंने कहा कि माइनॉरिटीज रिप्रेजेंटेशन जो है, माइनॉरिटी रिप्रेजेंटेशन जो है, हम उनके लिए एक कम्युनल अवार्ड देंगे। अभी कम्युनल अवार्ड क्या है, मुस्लिम्स, सिख्स, क्रिश्चियंस और एंग्लो इंडियंस और women were considered as minority and separate electorate for them. अब उन्होंने कहा कि हमें सेपरेट इलेक्टोरेट देना चाहिए किन को, मुस्लिम्स को क्योंकि ये माइनॉरिटीज़ में है, सिख्स को क्योंकि ये माइनॉरिटीज़ में है, क्रिश्चियंस क्योंकि ये माइनॉरिटीज़ में है, वुमेन को क्योंकि ये माइनॉरिटीज़ में है, एंग्लो इंडियंस को ये क्योंकि ये माइनॉरिटीज़ में है, और considered as minorities and separate electorate for them, हमें इन्हें सेपरेट इलेक्टोरेट देना चाहिए। बट अब देख सकते हो Gandhi ji reacted and said these classes are integral part of our Hindu society. Gandhi ji ने कहा कि हमारे पास जो हमारा ये जो सोसाइटी है, हमारा जो माशरा है, Gandhi ji reacted and said these classes are integral part of our society. किन क्लासेस को बा-, किन क्लासेस की बात कर रहा है गांधी जी, किन क्लासेस की बात कर रहा है, जो डिक्लेयर किया था माइनॉरिटीज यानी डिप्रेस्ड क्लास, किसने, मैकडोनल्ड ने। मैकडोनल्ड ने कम्युनल अवार्ड 1932 में किया, लेकिन इसको सपोर्ट कौन कर रहा था, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर इसको सपोर्ट कर रहे थे। अब आगे बढ़ लेते हैं। गांधी जी यहाँ से एक और चीज़ क-, कहना चाहते थे कि Gandhi ji wanted to eradicate untouchability. आपने देखा होगा कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के दौरान गांधी जी ने कहा कि हमें प्रैक्टिस नहीं करनी है अनटचेबिलिटी को, अनटचेबिलिटी को हमें इक्वली सबको ट्रीट करना है। कोई यहाँ पे छोटा नहीं है, कोई बड़ा नहीं है, कोई धर्म छोटा नहीं है, कोई छोटा कोई बड़ा धर्म नहीं है, कोई कास्ट बड़ी नहीं है और कोई कास्ट छोटी नहीं है, ऑल आर इक्वल और इक्वली ट्रीट करना चाहिए। ये किसका फंडा था, ये किसका मोटिव था, ये गांधी जी का मोटिव था। लेकिन बी आर अंबेडकर सपोर्ट कर रहे थे कम्युनल अवार्ड को। वो चाहते थे कि डिप्रेस्ड क्लास को, माइनॉरिटीज़ को अलग से रिजर्वेशन मिलनी चाहिए। Gandhi ji restored to fast unto death in Yerwada jail against separate electorate. जो ये सेपरेट इलेक्टोरेट दिया गया, अब इसके खिलाफ गांधी जी ने कहा कि मैं फास्ट अनटू डेथ करूंगा। फास्ट अनटू डेथ का मतलब है कि मैं य-, यरवेदा जेल में फास्ट अनटू डेथ लूँगा। किसके खिलाफ? सेपरेट इलेक्टोरेट। क्वेश्चन पूछा जाएगा कि सेपरेट इलेक्टोरेट के दौरान गांधी जी ने किस जेल में फास्ट अनटू डेथ की जो कह सकते हैं हम किया स्टार्ट, तो यरवेदा जेल अगेंस्ट किसके? Separate electorate. उसके बाद Ambedkar, Ambed sorry doctor Bhimrao Ambedkar supported separate electorate, ये मैंने ऑलरेडी पहले आपसे कहा था। अब यहाँ पे रिजल्ट होता है एक Poona pact, Poona pact between Gandhi ji and Ambedkar. ये जो डिफरेंसेस थे, गांधी जी कहता था कि हमें डिप्रेस्ड क्लास को अलग से नहीं ट्रीट करना है, अंबेडकर चाहते थे कि डिप्रेस्ड क्लास को अलग से रिप्रेजेंटेशन मिलनी चाहिए। अब क्या होता है, जी हाँ, एक रिप्रेजेंटेशन मिलती है, रिजर्वेशन मिलती है। 147 seats were allotted to the repressed depressed class in provincial legislature. Depressed class को एक सौ सैंतालीस, वन फोर्टी सेवन सीट्स दिया जाता है। डिप्रेस्ड क्लास माइनॉरिटीज़ कह सकते हो आप, इसमें कौन कौन से हैं? मुस्लिम है, सिख्स है और क्रिश्चियन है, इंडियन वुमेन, इन वुमेन है और एंग्लो इंडियंस है इसमें शामिल। और इसमें 147 सीट्स इनको क्या किया गया, दिया गया। और इसमें क्या किया जाता है, कहाँ पे दिया जाता है? प्रोविंशियल लेजिस्लेचर में। And their number rose in civil services. अब उनकी शमूलियत सिविल सर्विसेज, सिविल सर्विसेज में ज़्यादा होने लगी, सिविल सर, सिविल सर्विसेज में ज़्यादा होने लगी क्योंकि उनको रिजर्वेशन मिलती थी। अब उनको रिजर्वेशन मिलती थी। ये बात हो रही है जो डिप्रेस्ड क्लास थे। अब आगे बढ़ लेते हैं। Gandhi ji coined word Harijan, very very important question, very very important question. Who coined the term Harijan? Harijan किसने कॉइन किया? गांधी जी ने। किस लिए? For depressed class. Depressed class को उन्होंने कहा कि हम एक कॉइन करेंगे टर्म जिसका नाम था हरिजन। और all India anti untouchability league in 1932 सितंबर शुरू किया। किसने? गांधी जी ने। जी हाँ, गांधी जी ने। और 1933 में Gandhi ji began 21 day fast for self purification for Harijan cause. उन्होंने कहा कि हमें जो ये डिप्रेस्ड क्लास, माइनॉरिटीज़ क्लास के लिए अलग से हमें जो ये रिप्रेजेंटेशन दी जाती है, जो सेपरेट इलेक्टोरेट दिया गया, हमें ये नहीं चाहिए। और 21 दिन का फास्ट लिया किसने? गांधी जी ने। कब? 1933 में। And in and individual civil disobedience movement was started in 1933 for Harijan. Very very important question, ये वाला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि इंडिविजुअल सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट कब किया जाता है और 1933 में, फॉर किस लिए? हरिजन्स के लिए। कौन करता है? गांधी जी करता है। कब करता है? 1933 में। तो ये था आज का लेक्चर। उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आया होगा और ज़रूर आप हमारे चैनल पे आते हो, बहुत बहुत शुक्रिया। ज़रूर एक लाइक तो बनता है हमारे इस एफर्ट का, और कोशिश करेंगे हम जो बाकी रिमेनिंग जो चैप्टर्स है या कह सकते हैं कि जो टॉपिक्स है वो हम कोशिश करेंगे कि दो या तीन लेक्चर्स ज़्यादा से ज़्यादा हो। काफ़ी मुश्किल होता है कि कंपाइल करना नोट्स दो, दस, बारह लेक्चर्स में हिस्ट्री को कंप्लीट करना, ये छोटी बात नहीं है, ख़ासतौर पर फ्रीडम स्ट्रगल की। और हमारी तरफ से भरपूर कोशिश रहेगी कि हर आ, एक बारीकी से एवरी पॉइंट हम डिस्कस करें, यहाँ पे आप तक पहुँचे और एग्ज़ाम में आप अच्छी तरह से प्रिपेयर हो। तो हमारी यही कोशिश रहती है हमेशा से। तो हम एक बार फिर आपसे यही कह कहेंगे कि आप वीडियो देखते हो, बहुत बहुत थैंक यू. लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, और पीडीएफ जो नोट है इसके नोट्स हम यहाँ पे शेयर करेंगे टेलीग्राम चैनल पर। जी हाँ, टेलीग्राम चैनल, हमारा टेलीग्राम चैनल है Dream High Academy J K S S B J K P S C के नाम पे। तो thank you guys, thank you.